नमस्कार आप देख रहें स्काइनेट टीव इंडिया भारती जंता पार्टी कार्याले में लोकसभा 2024 के चुनावों को लेकर मिशन 400 पार की रन्नीत पर बैठक हुई जिसमें सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के लाभार्थियों तक प्रधान मंत्री की राम राम पहुँचाने की योजना तयार की गई बैठक सुवे लगभग 11 बजे प्रारम भुई बैठक में पहुँचे सभी जन प्रतिनिदी कारिकरताओं को संबोधित किये कारिकरम में सांसत संकर ललवानी, मंत्री तुल्सी सिलावट, उसा ठाकुर, विधायक मधुबर्मा सहित कई पदा धिकारी उपस्तित रहे बैठक की सुरुवात तीप प्रज्वलन के साथ हुई बैठक स्री चिंटु वर्मा की अगवाई में आयोजित की गई थी चिंटु वर्मा के जिलाध्यक्ष बनने के बाद उनकी अगवाई की यह पहली बैठक थी आपको बता दें चिंटु वर्मा को हाल ही में इंदोर जिलाध्यक्ष बनाया गया है कारिक्रम के अंत में स्रीकेलास विजयवर्गी ने कारिकरताओं को मोधी मंत्र दिया कारियाले में इस्थित चिंटु बर्मा के आफिस में जाकर उन्हें जिलाध्यक्ष बनने की बधाई थी बैठक के बाद सांसन संकर ललवानी मीडिया से चर्चा की बारती जन्ता पार्टी सिर्फ चुनाओं में ही तेगानी रहती है वो 300 के लिए 247 हमेशा जन्ता की बीच में रहती है और संगठन के कारिकरम हमेशा चलते रहते हैं और उसी के अंतरगत आज चुनाओं की तारीक उशुत होने के बाद जिले की गरामिट की बेठक हुई और इस बेठक में जो पार्टी संग्रण ने जो हमें काम काम उसके बारे में चर्चा हुई और जो मानिय प्रदान मंत्री जी की मंच्छा है कि जो हमारे इदिग्राई और प्रत्यक बूत पर 370 कमल बढ़ाना है उस योजना पर लेकर आज रणिती बनी है मुझे लगता है जिस परकार ग्रामिट में बहुत उस्सा है और हम देखते हैं ग्रामिट का वोट परसंटे शहरी शेत्र से भी ज्यादा होता है तो ग्रामिट के कारकरता में उस्सा है वही चिंटु वर्मा ने बताया कि आठ सो एकाउन हमारे ग्रामिट के बूट हो और लगभग तीन विधानसवा पूरी और राओ का अधा इस्सा आता है हर विधानसवा में हम एक लाग मतों से अधिक से जीते हैं और प्रत्यक बूट पर पिछली लोगसवाद से 370 वोट हमें बढ़ाना है इसी टार्गेट क जल रहा है लगातार संपर्ग प्रवास और संवाद और मोदी जी की रिती नीती को लोगों तक पहुचा कर हिद ग्राहियों को हम मोदी जी के रामराम भूट है इस बार देपालपुर महू रव और साविर अध्भूत करेंगे मैं समझताओं कि इंदोर से से भी जाधा बो से जीतने का लक्ष पै किया है अधर नंबर है इससे हमारा बड़ा भावनात्मक संब्द है हम बच्पन से एक देश में दो निशान दो विधान दो प्रधान नारी लगाते हुए आए तो धारात 370 की 370 को प्रधान मंजी जी ने कहा कि हर पोलिंग बूट पे 370 वोट पड़ा है हमारा टार्गेट यह हम हमारे सभी पुरिष्ट कारे करते हैं जितने भी यहां बैटे हुए मेरे साही हम सब पोलिंग बूट पे जाए और वहां पर केसे हमारा वोट पड़े इसके लिए हम कोशिश करेंगे हमें उम्मिद है कि मत्यप्रदेश की बुरी 29 सिट और देश में 400 से जादा NDA की सीट ज झाल